फ्रेंड्स, आप लोगों का फिर से वेलकम है हमारे चैनल YMW Solution पे। इसमें आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि PradhanMantri Swanidhi yojan के बारे में। दोस्तों, आप लोग सोच रहे होंगे कि ये योजना क्या है, तो दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इस योजना के तहत में आप दस हज़ार का loan ले सकते हैं, वो भी बिना गारंटी का। दोस्तों, कोरोना के बाद क्या हुआ कि जितने भी स्ट्रीट वेंडर थे उन लोगों को बहुत सारे नुकसान हुए, तो सरकार जो है उस नुकसान को भरपाई करने के लिए आपको दस हज़ार loan का मुहैया करवा रही है। दोस्तों, ये दस हज़ार जो loan मिलेगी आपको बिना गारंटी के मिलेगी, आप आराम से इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको इसमें क्या क्या दस्तावेज जरूरत है? पहला तो दोस्तों कि आपके पास में आपका आधार नंबर होना जरूरी है, प्लस आपके आधार नंबर से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो आपके पास में होना जरूरी है। तीसरा दोस्तों, आपके पास में सर्टिफिकेट ऑफ वेंडिंग होना चाहिए आपके अर्बन लोकल बॉडी से, आपका जो भी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन आता है आपके उसके थ्रू आपका जो वेंडिंग का सर्टिफिकेट होना चाहिए। दोस्तों, अगर आपके पास में ये दस्तावेज है तो आप इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल भी होगा कि इसमें हमको पर ईयर कितना आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इसमें आपको नाइन परसेंट पर ईयर आपको इंटरेस्ट लगेगा। दोस्तों, पर इसमें सरकार जो है आपको सात परसेंट की सब्सिडी दे रही है और जो सब्सिडी है दोस्तों वो आपके डायरेक्ट खाते में आएगी। तो दोस्तों, आप इस योजना का लाभ उठाएं और आप loan के लिए अप्लाई करें। मैं आपको बता दूं कि आपको इनिशियली जो है दस हज़ार का आपको loan मिलेगा। अगर आप वो दस हज़ार का loan अगर समय अंतर्गत आप पे कर देते हैं तो दोस्तों आपको जब भी नेक्स्ट टाइम आप loan के लिए अप्लाई करेंगे तो ये loan जो है दोस्तों आपको एक लाख तक भी आपको मिल सकता है। दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा शुरू से अंत तक देखें ताकि आपको इस वीडियो की जानकारी पूरी तरह से मिले। और दोस्तों, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
पहले दोस्तों अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे, उसमें टाइप करेंगे P M Svanidhi Muhaiya dot G O V dot in. जब आप टाइप करेंगे दोस्तों तब आपके पास में कुछ इस तरह से पेज ओपन होकर आ जाएगा। आप यहाँ मेंशन किया रहेगा कि पीएम स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि। तो दोस्तों मैंने अभी आपको जस्ट बताया कि ये आत्मनिर्भर होने के लिए गवर्नमेंट आपका हेल्प कर रही है। तो दोस्तों आपको loan के लिए अप्लाई करना है तो आप उसके लिए क्या करेंगे, आप देख रहे हैं यहाँ पर मेंशन किया हुआ कि apply for loan, तो आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं। जब आप उस पर क्लिक कीजिएगा दोस्तों तब आप देख रहे हैं यहाँ पे आपका एक मोबाइल नंबर मांगेगा। मैंने अभी आपको जस्ट बताया था कि आपके आधार कार्ड के साथ में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है आप वही मोबाइल नंबर आप यहाँ मेंशन करें। तो चलिए यहाँ पे वो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आप मेंशन कर दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है, देन रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। आप देखेंगे कि आपके जो भी रजिस्टर मोबाइल नंबर पे आपका ओटीपी आया होगा, आप वो ओटीपी यहाँ पे फिल कर देंगे। फिर वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे। तो आप क्लिक करेंगे दोस्तों, आप देख रहे हैं दोस्तों आपके पास में इस तरह से वेंडर कैटेगरी का एक एलिजिबिलिटी फॉर्म ओपन होकर आ जाएगा। आपके पास में चार कैटेगरी मेंशन किया हुआ है, आप सबको वन बाय वन रीड कर लेंगे। चलिए दोस्तों, आपको जो भी सुटेबल है आप उसको यहाँ मेंशन करके आगे प्रोसीड करेंगे। मैंने इस पर क्लिक कर दिया दोस्तों। अब मैं यहाँ पे आगे प्रोसीड करूंगा। आप देख रहे हैं अगर आपके पास में लेटर ऑफ रिकमेंडेशन है तो आप यहाँ क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। देख रहे हैं मेरे पास में लेटर ऑफ रिकमेंडेशन है, मैं यहाँ पर टिक आउट करके फिर यहाँ पे आपको लेटर ऑफ रिकमेंडेशन को अपलोड कर देना है। चलिए मैं यहाँ अपलोड कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं दोस्तों मैंने इसको अपलोड कर दिया। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जब नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे दोस्तों तब आपको यहाँ पे आपका आधार नंबर मांगेगा, तो आप अपना आधार नंबर यहाँ मेंशन कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ टिक आउट करना है, देन आपको वेरीफाई विथ ओटीपी पे क्लिक करना है।
जब आप ओटीपी पे क्लिक कीजिएगा दोस्तों तब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आया होगा, आप उस ओटीपी को यहाँ पे फिल कर देंगे। देन आप वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। आप देख रहे हैं दोस्तों जब आप वेरीफाई पे क्लिक कीजिएगा तो आपका वेरीफाइड हो जाएगा फाइनली और आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिलेगा। तो दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन को फिल करना पड़ेगा। चलो देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि मेंबर ऑफ सीआईजी मेंशन किया हुआ है, अगर है तो ठीक है, नहीं तो नो पे क्लिक करके आगे प्रोसीड करेंगे। मेंबर ऑफ जेएलजी आपको ये दोनों सेक्शन जो है नो रहेगा दोस्तों। आपका यहाँ पर नेम जो है ऑलरेडी मेंशन रहेगा और उसके बाद अपना फादर नेम मेंशन कर देंगे यहाँ पे। देन आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ ऑलरेडी मेंशन रहेगा, आपका मैरिटल स्टेटस यहाँ मेंशन कर देना है, मोबाइल नंबर ऑलरेडी मेंशन है, जेंडर मेंशन है दोस्तों। यहाँ पे आपको सोशल कैटेगरी आपको चूज़ करना है यहाँ पे, तो आप जनरल है, ओबीसी है, एसटी है, क्या है, आप यहाँ मेंशन कर देंगे। फिर नेटिविटी आपको मेंशन करना है दोस्तों। दोस्तों आपका एरिया जो है अर्बन में आता है या रूरल में आता है तो आप यहाँ मेंशन कर देंगे जो भी होगा। फिर आपसे पूछा गया है क्या आप हैंडीकैप हैं, अगर हैं तो यस करेंगे, अगर नहीं है तो नो पे क्लिक करेंगे। माइनॉरिटी पूछा गया है दोस्तों, आप माइनॉरिटी में आते हैं तो यस करेंगे, अगर नहीं आते हैं तो नो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ पे केवाईसी डॉक्यूमेंट है। केवाईसी डॉक्यूमेंट में आप क्या दिए हैं, अपना आधार नंबर मेंशन किया है दोस्तों। आप यहाँ पे और भी चीज़ है, आप यहाँ मेंशन करके आगे प्रोसीड कर सकते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पूछा गया है do you have a family, तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। नंबर ऑफ फैमिली आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे, कितना नंबर ऑफ फैमिली है आपका, उसका पूरा नाम मेंशन कर देंगे आप यहाँ पे। और देन आप यहाँ पे देख रहे हैं कि रिलेशन क्या है आपका एप्लीकेंट के साथ में, वो मेंशन कर देंगे और यहाँ पे एज मेंशन कर देंगे। आप देख रहे हैं दोस्तों। उसके बाद आपसे पूछा गया है कि आपका वेंडिंग का प्रूफ क्या है, तो आपको यहाँ वेंडिंग का प्रूफ आपको मेंशन करना पड़ेगा। दोस्तों मैंने जस्ट अभी अपना एलओआर दिया था, मैंने लेटर ऑफ रिकमेंडेशन, तो आपको उसका यहाँ नंबर मेंशन कर देना पड़ेगा, ठीक है। आपका जो भी आधार कार्ड में जो एड्रेस मेंशन है वो ऑटोमेटिक वहाँ से ये सिंक्रोनाइज कर लिया गया है। तो अगर आपका ये एड्रेस अगर सेम है, करंट एड्रेस है, तो आप यहाँ पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। अगर आपका एड्रेस डिफरेंट है तो आप यहाँ सेपरेट मेंशन करेंगे। तो मेरा सेम है तो मैं यहाँ पर क्लिक करके आगे प्रोसीड करूँगा। आप देख रहे हैं यहाँ पर वेंडिंग एक्टिविटी पूछा गया है कि आपका क्या एक्टिविटी है, आप फास्ट फूड या फूड आइटम बेचते हैं या फ्रूट्स एंड वेजिटेबल बेचते हैं, तो आप यहाँ चूज़ कर लेंगे। फिर अगर आपका अदर यहाँ से अदर चूज़ करते हैं तो आपको यहाँ मेंशन करना पड़ेगा अदर में। देख रहे हैं दोस्तों यहाँ प्लेस ऑफ वेंडिंग लिखा हुआ है। अगर फिक्स लोकेशन में आप एक जगह पर रख के अगर बेचते होंगे तो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे फिक्स लोकेशन। अगर आप घूम घूम के बेचते हैं दोस्तों तो आप मोबाइल पे क्लिक करेंगे। तो चलिए आप फिक्स लोकेशन यहाँ पे कर लें। और आपका ड्यूरेशन ऑफ वेंडिंग है दोस्तों, यहाँ पे आप कब से कितने साल से आप कर रहे हैं वो मेंशन करेंगे यहाँ पे, ठीक है। फिर उसके बाद आपसे पूछा गया है location and area of vending, तो आप यहाँ पे पूरा आप जो भी लोकेशन आप मेंशन कर देंगे, नियरेस्ट लैंडमार्क मेंशन कर देंगे, अपना स्टेट चूज़ कर लेंगे। यहाँ पे झारखंड सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद मैं यहाँ पे धनबाद सेलेक्ट कर लिया। आप देख रहे हैं फिर आपका यहाँ पे यूएलबी जो अर्बन लोकल बॉडीज़ है, यहाँ पे धनबाद म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन आएगा दोस्तों। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ यहाँ पे, देखिए यहाँ पे मेंशन किया हुआ धनबाद म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन, तो आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। वार्ड नंबर किस वार्ड में रहता है दोस्तों वो मेंशन करना पड़ेगा, पिन कोड मेंशन कर दीजिएगा। फिर आप देख रहे हैं कि कितना आपका एवरेज मंथली सेल होता है, आपको यहाँ मेंशन करना पड़ेगा। वो यहाँ पे बैंक डिटेल मेंशन कर देंगे दोस्तों। आईएफएससी कोड मांगा गया है, नेम ऑफ बैंक मांगा गया है, name of branch, account number. इसमें क्या होगा दोस्तों कि आपका जो भी लोन अमाउंट है आपके डायरेक्ट सीधे जो है अकाउंट में आ जाएगा, और प्लस दोस्तों आपका जो भी सब्सिडी होगा तो वो भी आपके डायरेक्ट अकाउंट में ही आएगा, तो इसलिए आपको ये मेंशन करना पड़ेगा। आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर डिजिटल पेमेंट मेंशन किया हुआ है। इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि आप अगर सेल्स करते हैं तो आप डिजिटल पेमेंट लेते हैं, अगर लेते हैं तो दोस्तों यस करेंगे, उसके बाद अपना पेमेंट किस बैंक में मंगाते हैं आप वो मेंशन कर देंगे। प्लस अगर यूपीआई अगर आपका है नंबर तो वो मेंशन कर देंगे। प्लस आप क्यूआर कोड के थ्रू करते हैं तो क्यूआर कोड भी यहाँ पे यस करेंगे, क्यूआर कोड है तो ठीक है।
देन आप यहाँ देख रहे हैं loan आउटस्टैंडिंग मेंशन किया दोस्तों। अगर आपका अभी भी कोई loan चल रहा है तो आपको ये मेंशन करना पड़ेगा। आप देख रहे हैं जिस जिस बैंक से आपका loan चल रहा है वो बैंक का यहाँ नाम होगा, प्लस आपका कितना अमाउंट है loan का आप यहाँ मेंशन कर देंगे और मंथली ईएमआई कितना है आपको यहाँ मेंशन करना पड़ेगा। अब दोस्तों यहाँ मेंशन किया हुआ कि loan अमाउंट रिक्वायर्ड, आपको कितना loan अमाउंट का रिक्वायरमेंट है आपको यहाँ मेंशन करना पड़ेगा। मैंने आपको जस्ट बताया था वीडियो के स्टार्टिंग में दस हज़ार loan आपको सरकार दे रही है, तो दोस्तों आप यहाँ दस हज़ार मेंशन कर देंगे। चलिए मैं इसको पूरा फिल करके दिखा देता हूँ दोस्तों आपको। आप देख रहे हैं दोस्तों मैंने इस फॉर्म को पूरा फिल कर दिया है। मैं आप पूरा फॉर्म को ही चेक कर लेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, सबमिट पे क्लिक करना पड़ेगा। चलिए सबमिट पे क्लिक करते हैं। आप जब सबमिट पे क्लिक कीजिएगा दोस्तों तब आप यहाँ देख रहे हैं कि अपलोड डॉक्यूमेंट आएगा दोस्तों। जो यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि एप्लीकेंट फोटो ये आपका ऑलरेडी अपलोडेड है, लेटर ऑफ रिकमेंडेशन ये ऑलरेडी अपलोडेड है। मैंने लास्ट टाइम ये अपलोड कर दिया था दोस्तों। ये एप्लीकेंट फोटो जो है आपका आधार नंबर से आपका ऑटोमेटिक यहाँ ले लिया गया है। उसके बाद आप चलिए यहाँ सबमिट पे क्लिक करते हैं। आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर सबमिट एप्लीकेशन आ गया है। उसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे टिक आउट करना है। आप यहाँ चूज़ कर लेंगे कि आपका जो भी एप्लीकेशन जो सबमिट होगा वो मार्केट प्लेस में होगा या आप चाहते हैं कि आपका प्रीफर बैंक में हो। तो दोस्तों आप यहाँ चाहते हैं अगर प्रीफर बैंक में होने के लिए तो आप इस पर क्लिक करेंगे submit your application to your prefer lender पे। उसके बाद आप यहाँ चूज़ कर लेंगे कौन सा बैंक है जो आपको जिसमें प्रीफर करते हैं। आप बैंक ऑफ बड़ौदा चूज़ करते हैं, यहाँ बैंक ऑफ बड़ौदा चूज़ कर लेंगे। उसके बाद आप कोई ब्रांच जो है आप चूज़ कर लेंगे यहाँ पे। फिर I agree पे आप देख रहे हैं यहाँ पे आप I agree पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद आप फाइनली क्या करेंगे, सबमिट पे क्लिक करेंगे। दोस्तों जब आप सबमिट पे क्लिक कीजिएगा तब आपका जो एप्लीकेशन है वो फाइनली सबमिट हो जाएगा और वो डायरेक्ट जो है आपका बैंक में फॉरवर्ड हो जाएगा। दोस्तों आपको एक ईमेल भी आएगा और प्लस मैसेज भी आएगा दोस्तों, जिसमें मेंशन किया रहेगा कि पीएम swanidhi yojan के तहत में आपका दस हज़ार का जो loan है वो रिक्वेस्ट जो है फाइनली सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है और आपको जो भी है आपको एक एस आर एन नंबर दिया जाएगा। तो आपका जो एप्लीकेशन का क्या स्टेटस है आप उसी के थ्रू चेक कर सकते हैं। दोस्तों आप इस प्रकार से pm swanidhi yojana का आप लाभ उठा सकते हैं और घर बैठे आप loan के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। जो आपका loan अमाउंट दोस्तों वो दस हज़ार है। मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था दोस्तों कि अगर आप ये दस हज़ार का जो loan ले रहे हैं, अगर आपने इसको टाइम टू टाइम अगर पे कर दिया तो इसके बाद जो नेक्स्ट loan होगा दोस्तों आपका आपका जो भी loan अमाउंट है वो आपका दस हज़ार से ज़्यादा होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस सेवा का जो है आप मार्च दो हज़ार बाईस तक ही आप इसका अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद ये pm swanidhi yojan आपका समाप्त हो जाएगा। दोस्तों होपफुली मुझे लगता है कि आप सीख चुके होंगे कि आप ये loan के लिए कैसे रिक्वेस्ट करेंगे ऑनलाइन, और आपको मेरा वीडियो कैसा लगा आप मुझे लाइक एंड कमेंट करके बताएं और मेरे चैनल पे बने रहिए इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए। और आज के लिए बस इतना ही इस वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।